हेलो फ्रेंड्स, आज हम राजस्थान के एकीकरण से रिलेटेड जितने भी क्वेश्चन पूछे गए हैं गत वर्ष exam में, उनको आज अपन सोल्व करेंगे और न्यू क्वेश्चन भी इसमें ऐड किए गए हैं। तो आज अपन राजस्थान का एकीकरण का सूपड़ा साफ करने वाले हैं। तो पहला क्वेश्चन मैं स्टार्ट करता हूँ। वृहद राजस्थान का राज प्रमुख किसे नियुक्त किया गया था? ये किया गया था महाराजा सवाई मान सिंह को। ऑप्शन ए अपना राइट आंसर हो जाएगा। और प्रत्येक क्वेश्चन की अपन व्याख्या करते चलेंगे ताकि exam में हमारा क्वेश्चन कोई गलत ना हो। व्याख्या, राजस्थान का एकीकरण कुल सात चरणों में हुआ था। चौथा चरण वृहद राजस्थान था जो कि 30 मार्च उन्नीस सौ उनचास में वृहद राजस्थान चौथा चरण कंप्लीट हुआ। इस चरण में संयुक्त राजस्थान में जयपुर, जोधपुर, बीकानेर, जैसलमेर रियासतों का विलय किया गया। राजप्रमुख महाराजा मान सिंह द्वितीय को बनाया गया और प्रधानमंत्री हीरालाल शास्त्री को, जो कि जयपुर के थे, और राजधानी जयपुर बनाई गई। राजस्थान दिवस 30 मार्च को मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, राजस्थान का एकीकरण कितने चरणों में पूर्ण हुआ था? तो ये सात चरणों में पूर्ण हुआ था। व्याख्या, राजस्थान का एकीकरण सात चरणों में पूर्ण हुआ। प्रथम चरण का नाम था मत्स्य संघ, जो कि 18 मार्च 1948 में पूर्ण हुआ। द्वितीय चरण था पूर्व राजस्थान संघ, जो कि 25 मार्च 1948 में कंप्लीट हुआ। तृतीय चरण संयुक्त राजस्थान 18 अप्रैल 1948 में कंप्लीट हुआ। चौथा चरण वृहद राजस्थान 30 मार्च उन्नीस सौ उनचास को कंप्लीट हुआ। पांचवा चरण संयुक्त वृहद राजस्थान 15 मई उन्नीस सौ उनचास को पूरा हुआ और छठा चरण राजस्थान संघ 26 जनवरी 1950 को हुआ। सातवां चरण वर्तमान राजस्थान 1 नवंबर 1956 को पूर्ण हुआ। इनको आप याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, मत्स्य संघ को वृहद राजस्थान में किस समिति की सिफारिश से मिलाया गया? तो ये मिलाया गया था शंकर राव देव समिति के द्वारा मत्स्य संघ को वृहद राजस्थान में मिलाया गया था। व्याख्या, शंकर देव समिति राजस्थान के एकीकरण के पांचवें चरण के समय मत्स्य संघ की भरतपुर तथा धौलपुर रियासतों की जनता की राय जानने के लिए शंकर राव देव समिति का गठन किया गया। राव ये मत्स्य संघ की भरतपुर और धौलपुर रियासतों को राजस्थान या उत्तर प्रदेश में से किसमें मिलाया जाए। समिति के अन्य सदस्य आर के सिधवा और प्रभु दयाल थे, यानी तीन सदस्य थे इसमें शंकरदेव समिति में। बाद में इस समिति की सिफारिश पर मत्स्य संघ को वृहद राजस्थान में मिलाया गया। Next question, R B R Patel समिति एकीकरण के चौथे चरण के तहत जयपुर जोधपुर के बीच राजधानी को लेकर उपजे विवाद को निपटाने के लिए बी आर पटेल समिति का गठन किया गया था। बाद में इस समिति की सिफारिश पर जयपुर को राजधानी बनाया गया। समिति के अन्य सदस्य एच सी पुरी तथा एच पी सिन्हा थे। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक है पी सत्यनारायण राव समिति। 1956 में जयपुर व अजमेर के बीच राजधानी को लेकर उपजे विवाद को निपटाने के लिए इस समिति का गठन किया गया था। समिति की सिफारिश पर जयपुर को राजधानी बनाया गया था। पी सत्यनारायण राव समिति की सिफारिश से जयपुर को राजधानी बनाया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन, स्वतंत्रता प्राप्ति के समय राजस्थान कितनी देसी रियासतों में विभक्त था? तो ये उन्नीस रियासतों में विभक्त था।
नेक्स्ट क्वेश्चन, जयपुर के पहले, जयपुर से पहले राजस्थान की राजधानी कहाँ थी? तो ये थी उदयपुर, तीसरे चरण में। दूसरे चरण में पूछी जाए तो कोटा थी। और चौथे चरण की राजधानी कौन सी थी? जयपुर। व्याख्या, इस संघ का निर्माण पूर्व राजस्थान संघ में उदयपुर रियासत को मिलाकर कुल दस किया गया। इसकी राजधानी कोटा के स्थान पर उदयपुर को बनाई गई। इस संघ का राज प्रमुख मेवाड़ महाराणा भूपाल सिंह को बनाया गया। किसको? मेवाड़ महाराणा भूपाल सिंह को। उपराज प्रमुख कोटा महाराव भीम सिंह को, कनिष्ठ उपराज प्रमुख बूंदी महाराव बहादुर सिंह को, डूंगरपुर डूंगरपुर महाराव लक्ष्मण सिंह को भी उपराज प्रमुख बनाया गया। माणिक्यलाल वर्मा को संयुक्त राजस्थान का प्रधानमंत्री तथा गोकुललाल अस्वा को उप प्रधानमंत्री बनाया गया। माणिक्यलाल माणिक्यलाल मंत्रिमंडल में गोकुललाल असावा शाहपुरा, प्रेम नारायण माथुर, भूरेलाल बैया, मोहनलाल सुखाड़िया उदयपुर, भोगीलाल पांड्या, अभिनहरी, ब्रज सुंदर शर्मा को सम्मिलित किया गया। यह मंत्रिमंडल पूर्ण तथा प्रजामंडलों के प्रतिनिधित्वों का प्रतिनिधियों से गठित था। नेक्स्ट क्वेश्चन, राजस्थान राज्य का प्रथम राज प्रमुख किसे नियुक्त किया गया? तो ये नियुक्त किया गया था महाराजा सवाई मान सिंह द्वितीय को, जो कि जयपुर के थे। नेक्स्ट क्वेश्चन, व्याख्या, वृहद राजस्थान 30 मार्च उन्नीस सौ उनचास को वृहद राजस्थान का गठन हुआ, जिसमें राजपूतों की चार बड़ी रियासतें जयपुर, जोधपुर, बीकानेर, जैसलमेर को संयुक्त राजस्थान में मिलाया गया। जयपुर महाराजा मानसिंह द्वितीय को आजीवन राजप्रमुख बनाया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन, राजस्थान का एकीकरण कितने चरणों में पूर्ण हुआ? तो ये सात चरणों में पूर्ण हुआ। व्याख्या, राजस्थान एकीकरण सात चरणों में पूर्ण हुआ, आठ वर्ष सात माह चौदह दिन में पूर्ण हुआ था। इसको भी आप याद रखेंगे, आठ वर्ष सात माह चौदह दिन में पूर्ण हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन, वृहद राजस्थान का राज प्रमुख किसे नियुक्त किया गया था? तो ये महाराजा सवाई मानसिंह को। वृहद राजस्थान चौथा चरण था। व्याख्या, वृहद राजस्थान का निर्माण 30 मार्च उन्नीस सौ उनचास को हुआ। जयपुर महाराजा सवाई मानसिंह को राज प्रमुख तथा मेवाड़ महाराजा भूपाल सिंह को महाराज प्रमुख बनाया गया चौथे चरण में। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन 1946 में भारत की संविधान निर्मात्री सभा में राजस्थान के प्रतिनिधि के रूप में मनोनीत किए गए थे? तो ये किए गए थे Hiralal Shastri, option C right answer. व्याख्या, 1946 में राजस्थान से संविधान निर्मात्री सभा में 12 सदस्य मनोनीत किए गए। हीरालाल शास्त्री, वी टी कृष्णा कृष्ण कृष्णाचारी का मनोनयन जयपुर रियासत से किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन 18 अप्रैल 1948 को संयुक्त राजस्थान का उद्घाटन किसने किया था? तो ये किया था जवाहरलाल नेहरू ने। संयुक्त राजस्थान तीसरा चरण था। इसकी ट्रिक आप याद रख सकते हैं, गोडगिल गोडगिल चाचा पटेल। तो चौथा जो चरण था उसका उद्घाटन नेहरू जी ने किया। चाचा नेहरू को कहा गया गोडगिल गोडगिल चाचा पटेल। व्याख्या 18 अप्रैल 1948 को राजस्थान संघ में उदयपुर का विलय कर संयुक्त राजस्थान का निर्माण किया गया, जिसका उद्घाटन जवाहरलाल नेहरू ने किया। नेक्स्ट क्वेश्चन रीट 2023 में पूछा गया है, 1956 ईस्वी में किन क्षेत्रों के विलय के बाद राजस्थान का एकीकरण पूर्ण हुआ था? तो ये हुआ था आबू देलवाड़ा और अजमेर को मिलाकर, आबू देलवाड़ा और अजमेर को मिलाकर। नेक्स्ट क्वेश्चन, आज़ादी के बाद जोधपुर का कौन सा शासक अपनी रियासत को एक स्वतंत्र इकाई रखना चाहता था? तो जोधपुर का शासक था हनुमंत सिंह। कौन थे? हनुमंत सिंह। नेक्स्ट क्वेश्चन 25 मार्च 1948 को राजस्थान संघ के निर्माण के समय देसी रियासतों के निम्न समूह में से कौन सा संघ का हिस्सा नहीं था? तो कौन सा 25 मार्च 1948 को राजस्थान संघ के निर्माण के समय देसी रियासतों के निम्न समूह में कौन सा संघ का हिस्सा नहीं था? उदयपुर, डूंगरपुर, बांसवाड़ा और प्रतापगढ़। सी ऑप्शन अपना राइट आंसर हो जाएगा। व्याख्या 25 मार्च 1948 को नौ रियासतें व कुशलगढ़ ठिकाने को मिलाकर राजस्थान संघ का निर्माण किया गया। नौ रियासत कौन कौन सी थी वो अपन देख लेते हैं। डूंगरपुर, बांसवाड़ा, प्रतापगढ़, झालावाड़, शाहपुरा, किशनगढ़, कोटा, बूंदी, टोंक। इसकी ट्रिक आप याद कर सकते हैं, बाबू की झाड़ू को परसाटो। नेक्स्ट क्वेश्चन, राजस्थान के एकीकरण के तृतीय चरण में कौन संयुक्त राजस्थान में शामिल किया गया था? तो उदयपुर को शामिल किया गया था तृतीय चरण में। नेक्स्ट क्वेश्चन, राजस्थान का एकीकरण चरणों में हुआ। पहले चरण में मत्स्य संघ के एकीकरण के साथ राजस्थान में बनने वाला पहला राज्य कौन कौन थे? अलवर, भरतपुर, धौलपुर, करौली मत्स्य संघ में मिलाए गए थे। व्याख्या, अलवर, भरतपुर, धौलपुर, करौली को मिलाकर 18 मार्च 1948 को मत्स्य संघ का निर्माण किया गया। मत्स्य संघ नाम के एम मुंशी ने दिया था। किसने दिया था? के एम मुंशी ने। नेक्स्ट क्वेश्चन, राजस्थान संघ के विलय पत्र पर हस्ताक्षर करते समय किसने कहा था मैं अपने डेथ वारंट पर हस्ताक्षर कर रहा हूँ? ये ईओ भर्ती 2023 में पूछा गया है। ये थे बांसवाड़ा के महारावल चंद्रवीर सिंह, जिसने कहा था मैं अपने डेथ वारंट पर हस्ताक्षर कर रहा हूँ। नेक्स्ट क्वेश्चन, आज़ादी के बाद रियासतों के एकीकरण में एक नया राज्य राजस्थान बना। नवनिर्मित राज्य में विभिन्न स्थानों पर पांच उच्च न्यायालय कार्यरत थे। निम्न में से कौन सा स्थान उनमें नहीं है? यानी कि पांच उच्च न्यायालय थे राजस्थान के एकीकरण से पहले, तो कोटा इसमें शामिल नहीं था, जबकि जयपुर, बीकानेर और जोधपुर और बीकानेर सम्मिलित थे, तो कोटा इसमें उच्च न्यायालय नहीं था। व्याख्या, नवनिर्मित राज्य में विभिन्न स्थानों पर पांच उच्च न्यायालय थे जो इस प्रकार हैं: जयपुर, जोधपुर, बीकानेर, उदयपुर और अलवर। इनमें था। रियासतकालीन उच्च न्यायालय को राजस्थान न्यायालय अध्यादेश उन्नीस सौ उनचास द्वारा समाप्त कर राजस्थान उच्च न्यायालय जोधपुर का उद्घाटन किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन, दलितों और अपेक्षित समूह से सामाजिक भेदभाव को दूर करने के लिए जयपुर राज्य की विधानसभा ने कब जयपुर हरिजन अक्षमता निवारण विधेयक उन्नीस सौ सैंतालीस पारित किया था? तो ये पारित किया गया था अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को। नेक्स्ट क्वेश्चन, 1945-46 में अखिल भारतीय राज्य जनता सम्मेलन किस किस स्थान पर आयोजित किया गया था, जिसमें यह कहा गया था कि केवल उन राज्यों या राज्यों के समूह को जिसकी न्यूनतम जनसंख्या 50 लाख और राजस्व 3 करोड़ रुपए या अधिक का है, को ही स्वतंत्र और संघीय संघीय भारत में स्वतंत्र इकाई का दर्जा दिया जाना चाहिए। तो इसका आंसर हो जाएगा उदयपुर। इसका आंसर उदयपुर ए सही। नेक्स्ट क्वेश्चन, पी सत्यनारायण राव समिति के संदर्भ में इनमें से कौन सा कथन सत्य नहीं है? हमें सत्य कथन बताना है। इस समिति ने जयपुर को राजस्थान की राजधानी बनाने की सिफारिश की, बिल्कुल सही है। इस समिति ने लोक सेवा आयोग का मुख्यालय अजमेर में रखे जाने की सिफारिश की, बिल्कुल सही है। तीसरा है, इस समिति ने हाई कोर्ट जोधपुर रखे जाने की सिफारिश की, बिल्कुल सही। पहला, दूसरा, तीसरा तीनों सही है। इस समिति ने कृषि विभाग का मुख्यालय उदयपुर रखे जाने की सिफारिश की, नहीं, कृषि विभाग को भरतपुर रखे जाने की सिफारिश की थी। इसमें यही लिखा हुआ है, व्याख्या अपन पढ़ लेते हैं। पी सत्यनारायण राव समिति की सिफारिश के आधार पर कृषि विभाग भरतपुर में रखने का निर्णय किया गया। इस कमेटी के अनुसार हाई कोर्ट जोधपुर में, राजस्व मंडल व राजस्थान लोक सेवा आयोग अजमेर में, खनिज व एक्साइज विभाग उदयपुर में तथा वन व सहकारी विभाग कोटा में रखने का निर्णय किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस संविधान संशोधन अधिनियम द्वारा राजस्थान में राज प्रमुख संस्था समाप्त कर दी गई? तो ये था सातवां संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ छप्पन।
व्याख्या, सातवें संविधान संशोधन 1956 के अनुसार राज प्रमुख का पद समाप्त कर राज्यपाल पद सर्जित किया गया। राजस्थान राजस्थान के प्रथम राज्यपाल गुरुमुख निहाल सिंह को बनाया गया। छब्बीसवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ इकहत्तर के द्वारा राजाओं के प्रीवियर्स समाप्त कर दिए गए। कौन से संविधान संशोधन द्वारा? छब्बीसवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ इकहत्तर द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन, राजस्थान में राज प्रमुख का पद कब समाप्त किया गया? तो एक नवंबर 1956 को राज प्रमुख का पद समाप्त किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन, 1946 में बनी संविधान निर्मात्री सभा में राजस्थान के मनोनीत सदस्य थे, तो ये थे 12 सदस्य। कितने सदस्य? 12 सदस्य। व्याख्या, 12 सदस्यों में टी वी टी कृष्णाचारी व हीरालाल शास्त्री जयपुर से, सरदार सिंह खेतड़ी से, बलवंत सिंह मेहता, माणिक्यलाल वर्मा उदयपुर से, जसवंत सिंह बीकानेर से, जयनारायण व्यास व सी एस वेंकटाचारी जोधपुर से, गोकुल लाल असावा शाहपुरा भीलवाड़ा से, दलेल सिंह कोटा से, मुकुट बिहारी भार्गव अजमेर मेरवाड़ा से, रामचंद्र उपाध्याय अलवर से थे। नेक्स्ट क्वेश्चन, आज़ादी के समय राजस्थान राज्य भारतीय संविधान के अनुसार किस श्रेणी में था? तो ये द्वितीय श्रेणी में था। व्याख्या, आज़ादी के समय राजस्थान राज्य द्वितीय श्रेणी में था। षष्ठ षष्ठम चरण के अंतर्गत 26 जनवरी 1950 को सिरोही जिले का कुछ भाग संयुक्त वृहद राजस्थान को व राजस्थान का आबू व देलवाड़ा क्षेत्र बम्बई प्रांत को सौंप दिया गया। संयुक्त वृहद राजस्थान का नाम राजस्थान कर दिया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन, रियासत सचिवालय की स्थापना कब की गई? तो 5 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को की गई। वेरी वेरी important question. व्याख्या, भारतीय रियासती विभाग का गठन 5 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को सरदार वल्लभ भाई पटेल के नेतृत्व में किया गया। वीपी मेनन को इसका सलाहकार व सचिव नियुक्त किया गया। सरदार पटेल ने राजाओं के नाम पर एक वक्तव्य प्रकाशित करवाया, जिसमें उन्होंने देसी राज्यों के नए संघ नए शासन में सम्मिलित होकर एकता बनाए रखने की अपील की। नेक्स्ट क्वेश्चन, स्वतंत्रता के समय राजस्थान में कितनी रियासतें व ठिकाने थे? तो 19 रियासत और तीन ठिकाने थे। आंसर सी अपना राइट। व्याख्या, स्वतंत्रता के समय राजस्थान में 19 रियासतें व तीन ठिकाने थे तथा एक केंद्र शासित प्रदेश अजमेर मेरवाड़ा था। 1946 में अखिल भारतीय देसी राज्य लोक परिषद भी यह निर्णय ले चुकी थी कि राजस्थान की कोई भी रियासत एक इकाई के रूप में भारतीय संघ में शामिल होने के योग्य नहीं है।
नेक्स्ट क्वेश्चन, आज़ादी के पूर्व नॉन सल्यूट स्टेट कितने ठीक नॉन स्टेट सल्यूट ठिकाने कौन से थे? तो वो थे लावा जो कि टोंक में है, कुशलगढ़, बांसवाड़ा, नीमराना, अलवर। उपयुक्त सही अपना आंसर हो जाएगा। व्याख्या, जिन राजाओं को तोपों की सलामी दी जाती थी उन्हें सल्यूट स्टेट कहा जाता था, जिन्हें तोपों की सलामी नहीं दी जाती थी उन्हें नॉन सल्यूट स्टेट कहा जाता था। तो उनमें शामिल कौन कौन से थे? कुशलगढ़, लावा और नीमराना। तीन चीफ शिव ठिकानों के शासकों को तोपों की सलामी नहीं दी जाती थी, वे निम्न थे कुशलगढ़, बांसवाड़ा, लावा, टोंक और नीमराना अलवर थे। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस देसी रियासत ने विलय पत्र पर सर्वप्रथम हस्ताक्षर किए थे? तो बीकानेर ने। और अंतिम पूछा जाए तो धौलपुर ने 14 अगस्त को किए थे, बीकानेर के राजा ने 7 अगस्त को किए थे, शार्दुल सिंह ने। व्याख्या, 7 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को बीकानेर महाराजा शार्दुल सिंह ने सर्वप्रथम सम्मिलित सम्मिलन पत्र पर हस्ताक्षर किए। ऐसा करने वाले वे प्रथम राजा थे। धौलपुर नरेश उदयभान सिंह अधिमिलन पत्र पर हस्ताक्षर करने वाले अंतिम शासक थे। उन्होंने 14 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को भारत में विलय को स्वीकार किया। शार्दुल सिंह ने इस साहसपूर्ण कदम की सरदार पटेल ने प्रशंसा करते हुए कहा कि महाराजा ने इस नाजुक घड़ी में देश की बड़ी सेवा की है। नेक्स्ट क्वेश्चन, राजस्थान संभाग के किस राज्य ने किस राज्य के नरेश ने सर्वप्रथम भारत के सम्मिलन सम्मिलित पत्र पर हस्ताक्षर किए थे? तो वो थे बीकानेर के शार्दुल सिंह, जिन्होंने 7 अगस्त को हस्ताक्षर किए। नेक्स्ट क्वेश्चन, देसी रजवाड़ों की प्रजा के आंदोलन को सक्रिय समर्थन देने सक्रिय समर्थन देने का प्रस्ताव कांग्रेस ने कब पारित किया था? देसी रजवाड़ों की प्रजा के आंदोलन को सक्रिय समर्थन देने का प्रस्ताव कांग्रेस ने कब पारित किया? वो किया था उन्नीस सौ अड़तीस उन्नीस सौ अड़तीस ईस्वी में हरिपुरा अधिवेशन में। Option C right. Next, Rajasthan की वह रियासत जिसने बाद में अधिमिलन पत्र पर हस्ताक्षर किए थे वो थी धौलपुर, जिसने सबसे अंतिम हस्ताक्षर किए। व्याख्या, धौलपुर शासक ने 14 अगस्त, धौलपुर का शासक उस समय उदयभान था, 14 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को भारत में धौलपुर विलय को स्वीकार किया। नेक्स्ट क्वेश्चन, राजस्थान का एकीकरण कब पूर्ण हुआ था? तो ये हुआ था 1 नवंबर 1956 को। कितनी बार पूछा गया है। व्याख्या, राजस्थान स्वतंत्रता के समय राजस्थान में 19 रियासतें व 3 ठिकाने तथा एक अंग्रेजी शासित प्रदेश था। राजस्थान का एकीकरण 7 चरणों में पूर्ण हुआ। प्रथम चरण मत्स्य संघ 17 मार्च 1948 में 48 से शुरू होकर सप्तम चरण 1 नवंबर 1956 को पूर्ण हुआ और राजस्थान का वर्तमान स्वरूप अस्तित्व में आया।
एक नवंबर को राजस्थान स्थापना दिवस मनाया जाता है। एक नवंबर को राजस्थान स्थापना दिवस और तीस मार्च को राजस्थान दिवस मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत की स्वतंत्रता के बाद राजस्थान के गठन के कितने चरण थे? तो वो थे सात। कितने थे? सात। व्याख्या, राजस्थान का एकीकरण सात चरणों में पूर्ण हुआ, जो कि 17 मार्च 1948 से शुरू होकर 1 नवंबर 1956 को आठ वर्षों के अंतराल में पूर्ण हुआ। नेक्स्ट क्वेश्चन, राजस्थान के एकीकरण का श्रेय किसे दिया जाता है? तो ये दिया जाता है सरदार वल्लभ भाई पटेल को। व्याख्या, 5 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को सरदार वल्लभ भाई पटेल ने के नेतृत्व में रियासती विभाग का गठन किया गया। वीपी मेनन को इसका सलाहकार सचिव नियुक्त किया गया। सरदार पटेल व वीपी मेनन के अथक प्रयासों से राजस्थान का एकीकरण संभव हुआ। नेक्स्ट क्वेश्चन, दक्षिणी राजपुताना के छोटे राज्यों को एकी-, एकीकृत करने के लिए किसने हाड़ौती संघ बनाने का प्रस्ताव दिया? तो ये दिया था महाराव, ये दिया था महाराव भीम सिंह कोटा के। महाराव भीम सिंह ने कहा कि हाड़ौती संघ बनाया जाए। व्याख्या, कोटा महाराव भीम सिंह ने कोटा, बूंदी, झालावाड़ को मिलाकर एक वृहत्तर कोटा या हाड़ौती संघ के निर्माण में लग गया, किंतु पारस्परिक अविश्वास और ईर्ष्या के कारण हाड़ौती संघ अस्तित्व में नहीं आ सका। डूंगरपुर शासक लक्ष्मण सिंह डूंगरपुर, बांसवाड़ा और प्रतापगढ़ को मिलाकर वागड़ संघ बनाने का प्रयास किया, परंतु महाराव लक्ष्मण सिंह को भी अपने प्रयासों में सफलता नहीं मिली। राजपुताना की रियासतों को एक इकाई के रूप में संगठित करने का कार्य सर्वप्रथम कोटा महाराव भीम सिंह ने किया। नेक्स्ट क्वेश्चन, राजस्थान को सभी रियासतों को मिलाकर राजस्थान यूनियन का गठन करने हेतु 25-26 जून 1946 को राजपुताना, गुजरात व मालवा के नरेशों का सम्मेलन किसने बुलाया था? तो ये मेवाड़ के महाराणा भूपाल सिंह ने बुलवाया था। Option A right. व्याख्या, मेवाड़ महाराणा भूपाल सिंह ने राजस्थान, मालवा, गुजरात के छोटे बड़े राज्यों को मिलाकर राजस्थान यूनियन बनाने के उद्देश्य से 25-26 जून 1946 को उदयपुर में राजाओं का सम्मेलन आयोजित किया। इस सम्मेलन में राजस्थान, गुजरात और मालवा के अनेक राजाओं व उनके प्रतिनिधियों ने भाग लिया। महाराणा भूपाल सिंह ने सभी राजाओं से अपील की कि वे सभी मिलकर राजस्थान यूनियन का गठन करें ताकि भारतीय संघ में एक इकाई के रूप में शामिल हो सके। जयपुर, जोधपुर व बीकानेर रियासतों को छोड़कर शेष सभी रियासतों में राजस्थान यूनियन निर्माण सिद्धांत को स्वीकार कर लिया, लेकिन जयपुर, जोधपुर, बीकानेर ने नहीं किया। लेकिन इसका कोई सुपरिणाम नहीं निकला। जयपुर नरेश अलवर और करौली।
करौली को लेकर अलग संघ बनाना चाहते थे। नेक्स्ट क्वेश्चन, उन्नीस सौ सैंतालीस से पूर्व राजस्थान की प्रत्येक रियासत में संवैधानिक सुधार कर उत्तरदायी सरकार बनाने की दिशा में कुछ कदम उठाए गए, सिवाय एक रियासत को छोड़कर, उसका नाम क्या है? जैसलमेर। ऑप्शन डी अपना right answer. Next question, Rajasthan की किस रियासत को पंडित जवाहरलाल नेहरू ने विश्व का आठवां आश्चर्य कहा तो वो जैसलमेर को कहा है। व्याख्या, जैसलमेर के बारे में एक कहावत प्रचलित है, पत्थर की टांगें ही यहाँ पहुँचा सकती हैं। जैसलमेर राजस्थान की वह पिछड़ी रियासत थी जिसे जवाहरलाल नेहरू ने विश्व का आठवां आश्चर्य कहा। नेक्स्ट क्वेश्चन, स्वतंत्रता प्राप्ति के समय राजस्थान में क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ी रियासत कौन सी थी? तो वो थी मारवाड़ जोधपुर रियासत। व्याख्या, रियासतों के रियासतों में सबसे बड़ी रियासत जोधपुर थी जिसका क्षेत्रफल छत्तीस हजार एक सौ बीस किलो वर्ग किलोमीटर था। सबसे छोटी रियासत शाहपुरा, क्षेत्रफल 405 वर्ग किलोमीटर था। सबसे प्राचीन रियासत मेवाड़ और सबसे नवीनतम रियासत झालावाड़ थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, राजस्थान की रियासतों का एकीकरण का आर, आरोही क्रम हमें बताना है। टोंक, उदयपुर, जैसलमेर और अजमेर। तो सर्वप्रथम टोंक, फिर उदयपुर का विलय हुआ, फिर जैसलमेर का और फिर अंतिम अजमेर का। तो एक दो तीन चार अपना आंसर राइट हो जाएगा। व्याख्या, टोंक का विलय 25 मार्च 1948 को हुआ, उदयपुर का विलय 18 अप्रैल 1948 को हुआ और जैसलमेर का विलय 30 मार्च उन्नीस सौ उनचास को, अजमेर का विलय 1 नवंबर 1956 को हुआ। नेक्स्ट क्वेश्चन, एकीकृत राजस्थान के निर्माण में मत्स्य संघ में शामिल जिले थे तो अलवर, भरतपुर, धौलपुर, करौली थे। कौन से? Alwar, Bharatpur, Dholpur, Karauli. Option D right answer. Next question, व्याख्या, अलवर, भरतपुर, धौलपुर, करौली सहित चार रियासत व ची, चीफ चीफ नीमराणा को मिलाकर मत्स्य संघ का निर्माण किया गया। इस उद्घाट इस उद्घाटन केंद्रीय इसका उद्घाटन केंद्रीय मंत्री एन वी गाडगिल द्वारा भरतपुर फोर्ट में किया गया। मत्स्य संघ का क्षेत्रफल बारह हजार वर्ग किलोमीटर, जनसंख्या अठारह पॉइंट अड़तीस लाख थी तथा वार्षिक आय एक सौ चौरासी लाख रुपए थी। मत्स्य संघ की राजधानी अलवर बनी। मत्स्य ये क्वेश्चन पूछा गया है, वार्षिक आय एक सौ चौरासी लाख रुपए थी और जनसंख्या पूछी जाए तो अठारह पॉइंट अड़तीस लाख थी। और मत्स्य संघ का क्षेत्रफल बारह हजार वर्ग किलोमीटर था। मत्स्य चरण राजस्थान एकीकरण का प्रथम चरण था। ये नाम मुंशी प्रेमचंद ने, मुंशी मुंशी प्रसाद ने, के एम मुंशी ने दिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, किसके प्रस्ताव पर मत्स्य संघ का नाम रखा गया था? तो ये के एम मुंशी के नाम पर, के एम मुंशी के प्रस्ताव पर इसका नाम मत्स्य संघ रखा गया। व्याख्या, के एम मुंशी के आग्रह पर प्रथम चरण का नाम मत्स्य संघ दिया गया। महाभारत काल में यह क्षेत्र मत्स्य जनपद के नाम से जाना जाता था। मत्स्य संघ में चार रियासतें थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, मत्स्य संघ का राज प्रमुख किसे माना जाता है? तो धौलपुर शासक उदयभान को माना जाता है। कितनी बार ये क्वेश्चन आ चुका है। नेक्स्ट क्वेश्चन, व्याख्या, मत्स्य संघ का राज प्रमुख धौलपुर नरेश उदयभान तथा उपराज प्रमुख करौली नरेश गणेश पाल वासुदेव को बनाया गया। राम प्रसाद व्यास के अनुसार उपराज प्रमुख तेजपाल सिंह को बनाया गया था। किसके अनुसार? राम प्रसाद व्यास के अनुसार। नेक्स्ट क्वेश्चन, मत्स्य संघ के प्रधानमंत्री कौन बने थे? तो शोभाराम बने थे। कौन बने थे? शोभाराम। व्याख्या, मत्स्य संघ मत्स्य संघ का प्रधानमंत्री अलवर प्रजामंडल नेता शोभा राम कुमावत को बनाया गया तथा उप प्रधानमंत्री युगल किशोर चतुर्वेदी को व गोपीलाल यादव को बनाया गया। किसको उप प्रधानमंत्री? युगल किशोर चतुर्वेदी व गोपीलाल यादव को बनाया गया। शोभाराम कुमावत मंत्रिमंडल ने जुगल किशोर चतुर्वेदी भरतपुर, मास्टर भोलानाथ अलवर, गोपीलाल यादव, डॉक्टर मंगल सिंह धौलपुर, चिरंजीलाल शर्मा करौली आदि इस मंत्रिमंडल में सम्मिलित थे। नेक्स्ट क्वेश्चन, 14 फरवरी 1948 को भारत सरकार ने भरतपुर प्रशासन पर अधिकार करके भरतपुर राज्य का प्रशासन किसको नियुक्त किया था? तो किसको नियुक्त किया था भरतपुर राज्य का प्रशासक? एस एन सप्रू को, एस एन सप्रू को नियुक्त किया था। व्याख्या, भरतपुर महाराज ने 15 अगस्त को स्वतंत्रता दिवस नहीं मनाया, अतः उसे दिल्ली बुलाकर सुझाव दिया गया कि भरतपुर प्रशासन भारत सरकार के सुपुर्द कर दे, भारत सरकार को सुपुर्द कर दे। 14 फरवरी 1948 को राय बहादुर सूरजमल के नेतृत्व में भरतपुर राज्य के मंत्रिमंडल ने त्यागपत्र दे दिया। एस एन सप्रू को भरतपुर राज्य का प्रशासक नियुक्त किया गया। बाद में भरतपुर शासक को आरोप मुक्त कर दिया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन, मार्च 1948 में उद्घाटित मत्स्य संघ में निम्न में से कौन सा राज्य शामिल नहीं था? अलवर, भरतपुर, धौलपुर, लेकिन जयपुर इसमें सम्मिलित नहीं था। Option C right answer. Next question, Rajasthan Sangh का निर्माण 25 मार्च 1948 को हुआ। इसमें राज प्रमुख किसे बनाया गया था? तो ये कोटा महाराव सिंह को बनाया गया, कोटा महाराव भीम सिंह को। नेक्स्ट व्याख्या, एकीकरण के इस द्वितीय चरण में राजस्थान शब्द पहली बार जुड़ा। बांसवाड़ा, डूंगरपुर, झालावाड़, कोटा, बूंदी, प्रतापगढ़, टोंक, किशनगढ़, शाहपुरा सहित नौ रियासतों को व चीप कुशलगढ़, लावा को मिलाकर राजस्थान संघ का निर्माण किया गया। राजस्थान संघ का उद्घाटन केंद्रीय मंत्री एन बी गाडगिल ने किया। नेक्स्ट क्वेश्चन, पूर्व राजस्थान जो कि 25 मार्च 1948 को अस्तित्व में आया का उद्घाटन किसने किया था? तो एन वी गाडगिल ने किया था। व्याख्या, पूर्व राजस्थान या राजस्थान संघ का उद्घाटन तत्कालीन केंद्रीय खनिज व विद्युत मंत्री नरसिंह विष्णु गाडगिल ने किया। नेक्स्ट क्वेश्चन, देसी रियासत। नेक्स्ट क्वेश्चन, देसी रियासत जो 25 मार्च 1948 को गठित संयुक्त राजस्थान का हिस्सा नहीं थी वो थी उदयपुर। कौन सी नहीं थी? उदयपुर। व्याख्या, एकीकरण के द्वितीय चरण में नौ रियासतें सहित चीफ शिप कुशलगढ़ लावा शामिल था, इसमें उदयपुर सम्मिलित नहीं था। नेक्स्ट क्वेश्चन, 25 मार्च 1948 को संयुक्त राजस्थान में जिस रियासत का विलय हुआ वह थी, वो थी प्रतापगढ़।